हेलो दोस्तों, Kamiyab dairyfarm YouTube channel पर आपका स्वागत है। वीडियो में मैं Patel dairyfarm की इस बार की जो सोलह इफर थी, जिसमें से पाँच इफर सेल के लिए रखी थी, वो सेल हो गई। और जो ग्यारह इफर फार्म पे थी, कैसा ऑर्डर बना है वीडियो में आप साफ साफ देख सकते हो। जो ऑर्डर की चौड़ाई और ऑर्डर की ऊंचाई है, काफ़ी अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ है। थंबनेल पे मैंने लिखा है कि Patel dairyfarm ने इस बार गजब कर दिया, क्योंकि तीन साल पहले इस dairyfarm पे तीस लीटर वाली गाय का मिल्किंग होता था, पर ब्रीडिंग पे काम नहीं होता था। और ब्रीडिंग की पे काम करने के बाद सिर्फ तीन साल में जो ऑर्डर का इम्प्रूवमेंट, लेग का इम्प्रूवमेंट, जो ऑर्डर की हाइट है, ऑर्डर की विड्थ है, आप साफ साफ देख सकते हो। क्योंकि अभी सेक्सल सीमन आया है और बछड़ियों का भी रख रखाव बारह महीने में तीन सौ के जी पे आई, तो टोटल चौबीस महीने पे फर्स्ट टाइमर इफर छः सौ या छः सौ पचास के जी पे बच्चा दे देती है। तो पहले जो छः सात साल लगते थे, अब तीन चार साल में दूसरी जनरेशन का भी हम बच्चा मिल्किंग पे ला सकते हैं। तो टोटल मिला के जो गाय का और आगे भी इस फार्म पे जो सीमेंट रखा है, सीमेंट टोटल गायों का डब्ल्यू डब्ल्यू एस का है और जो बच्चे है टोटल वाइकिंग्स का है। तो फार्म पे डब्ल्यू डब्ल्यू एस और वाइकिंग्स का सीमेंट यूज़ हुआ है। तो ज़्यादातर मैं वीडियो में बताता हूँ कि अच्छे से बछड़ी का रख रखाव कैसे करना चाहिए, यानी कि 600 के जी पे काविंग करे, 350 के जी पे आई है वो। तो उस तरीके से मैंने बछड़ी के रख रखाव का भी वीडियो बनाया है। और एक दूसरी बात कि जो फार्म पे आप ज़्यादातर कमेंट्स करते हैं कि आप ऐसा आर्डर बनाने के लिए कौन सा टॉनिक यूज़ करते हो। मैं अपने dairyfarm पे या Patel dairyfarm पे कोई टॉनिक का यूज़ नहीं होता है। और जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो ड्राई पीरियड और ट्रांजिशन पीरियड होता है। तो हमारे यहाँ 600 के जी से साढ़े छः सौ के जी की फर्स्ट टाइमर गाय होती है, तो उसको हम 18 के जी साइलेज, तीन के जी ड्राई फीड, तीन से चार के जी ड्राई फीड और तीन के जी गेहूँ की तूड़ी। और नौवें महीने में हम 18 के जी साइलेज, तीन के जी गेहूँ की तूड़ी और चार से पाँच के जी जो ट्रांजिशन फीड आता है वो देते हैं। तो जो भी रिक्वायरमेंट एनर्जी की या अडर के ग्रोथ की होनी चाहिए वो फीड से और अच्छे से साइलेज देते उससे हो जाती है। तो गाय काविंग के समय अच्छे से जहर भी गिराती है। और एक जो काविंग के समय वाटर बैग बाहर आती है उस टाइम और उसके चौबीस घंटे के बाद ट्रांसमिक्स की बोतल देते हैं, क्योंकि पशु को एनर्जी और कैल्शियम जो बायो के रूप में मिलना चाहिए वो मिलता रहता है, जिसे पशु ठंडा नहीं पड़ता, कीटोसिस नहीं होता और जहर भी जल्दी गिर जाता है। तो उस तरीके से फार्म पे मैनेजमेंट हो रही है। आप भी एक अच्छी बछड़ी या अच्छे से dairyfarm करना चाहते हैं तो मैंने बछड़ी का रख रखाव, हिफर कैसे तैयार करते हैं उसके ऊपर वीडियो बनाया है। वीडियो में आप जो काफ है वाइकिंग्स के सोवरेन पी के आप साफ साफ देख सकते हो। डब्ल्यू डब्ल्यू एस की गायों ने जो ऑर्डर बनाया है वो भी आप साफ साफ देख सकते हो। Patel dairyfarm पे इस बार जो ट्रांजिशन और ड्राई फीड था वो डिवाइन का जो फ़ीड है वो यूज़ किया है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है, जो वीडियो में आप साफ साफ देख सकते हो। अगर आप dairyfarm करते हो और अच्छे से ड्राई पीरियड और ट्रांजिशन पीरियड मैनेज करते हो तो पशु काविंग के साथ जो दूध का पीक होता है वो भी जल्दी अचीव करता है, यानी कि जल्दी से पीक भी आता है और ज़्यादातर पशु बीमार नहीं पड़ता। मैं एक बार फिर से कहना चाहता हूँ, जो भी इस बार गाय ने अडर बनाया है और जो स्कोर इम्प्रूव हुआ है काफ़ी लाजवाब है। Thank you.